omshanti. 28 दिसंबर के ईश्वर वरदान में आपका स्वागत है। हम सब जानते हैं कि जब हम कुछ अच्छे कर्म करते हैं, उसके बाद में या तो हम अपने बारे में बोल रहे होते हैं कि मैंने ये एक अच्छे कर्म किए हैं, या तो फिर हम वेट कर रहे होते हैं कि और लोग बोलें कि हाँ इन्होंने बहुत अच्छे कर्म किए हैं। ये दो सिचुएशन हैं। एक थर्ड सिचुएशन भी है, उसको भी हम आज डिस्कस करेंगे। और परमात्मा चाहते हैं कि हम ये दोनों सिचुएशन से हम अपने आप को दूर कर लें ताकि हम हल्के हो जाएं। तो श्रेष्ठ कर्म रूपी डाली में लटकने के बजाय, हमने कोई श्रेष्ठ कर्म किया, उसकी डाली में लटकने के बजाय पकड़ ली उस डाली को, उड़ती पंछी बनने वाले हीरो पार्टधारी भव। उड़ता हुआ पंछी जो कि फ्री होता है, डाली पे पकड़ा नहीं होता है, आप समझ रहे होंगे। तो परमात्मा कहते हैं संगम युग, अभी जो युग चल रहा है वो कलयुग नहीं है, वो कलयुग और सतयुग के बीच का युग चल रहा है, ट्रांजिशन फेज। संगम युग पर जो श्रेष्ठ करते, कर्म करते हो, परमात्मा हमें जो सिखाते हैं उसके हिसाब से हम जो कर्म करते हैं, क्योंकि हमारी बुद्धि नहीं है, हमारा ज्ञान नहीं है, परमात्मा ने हमें दी है बुद्धि, विवेक दिया है, ज्ञान दिया है, और उन्हीं की चीज़ों को हम इस्तेमाल कर रहे हैं सेवा में करने के लिए। तो इसका मतलब वो उनकी चीज़ है, मेरी नहीं। अगर हमने, मैंने किया, मैंने बोला, मैंने समझाया, ये सोचना हमने जहाँ शुरू कर दिया, इसका मतलब हमने परमात्मा को दूर कर दिया, अपने आप को आगे रख दिया। ये श्रेष्ठ कर्म हीरे की डाली है, ये श्रेष्ठ कर्म हीरे की डाली है, चमकती हुई अट्रैक्टिव लगती है कि मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने ऐसे बोला, मैंने वैसे किया, ये मैं ही था, मेरे बिना नहीं होता था, मैं ना होता तो। तो संगम युग का कैसा भी श्रेष्ठ कर्म हो, लेकिन श्रेष्ठ कर्म के बंधन में भी फंसना अथवा हद की कामना रखना, हद की कामना रखना, हद मतलब नाम मिले, शान मिले, लोग पहचाने, या मैं, मैं, मैं ही अपनी वाहवाह करूं, यह हद की कामना है। यह सोने की जंजीर है कि लोग मेरी प्रेज करें, लोग मेरी बातें सुने, लोग मेरा चैनल सुने, लोग जो मैं बोलता हूँ यहाँ पर सुने आकर के, देखो मेरे कितने फॉलोअर्स हैं, देखो मेरे कितने लाइक्स आए हुए हैं, आ, खुश होना, उनको देखकर भी खुश होना। तो हम परमात्मा की विजय पे खुश हो रहे हैं कि अपनी विजय पे खुश हो रहे हैं, ये सोचने वाली बात है। इस सोने की जंजीर अथवा हीरे की डाली में भी लटकना नहीं है। सोने की जंजीर कि हमारे अंदर जो हद की इच्छाएं हैं वो हमें पकड़ के रखेंगी, हमें हल्का नहीं होने देंगी, हमें वो सिचुएशंस याद दिलाएंगी, अरे उसने मेरे बारे में ऐसे बोला था उस दिन, वो बार बार दोहराता रहेगा, हमारे थर्ड आई में दिखता रहेगा, बुद्धि में, जहाँ की शिव बाबा दिखना चाहिए। हमें उन सीन से प्यार हो जाएगा, हमें वो जो उस समय हमारे बारे में किसी ने बहुत बहुत अच्छी मीठी बातें बोली, अरे क्या बोला आपने, अरे सर आप नहीं होते तो कोई नहीं कर पाता, भाई जी आप तो कितना अच्छा बोलते हैं।
वो सीन्स दोहराते रहेंगे। अगर वो सीन्स आपके अंदर दोहरा रहे हैं, इसको पकड़ो आप, इसका मतलब अभी भी वो सोने की चीन्स आपकी चिपकी हुई हैं, आप पकड़ के रखी हुई हैं आपको। वहाँ पर बाबा दिखना चाहिए, वो सीन्स नहीं दिखने चाहिए, ना वो लोग याद आने चाहिए। तो जो लोग आपकी महिमा करते हैं, अगर वो लोग आपको याद आ रहे हैं, इसका मतलब आप अभी भी देह अभिमान में हो, ये समझिए। मैं भी प्रैक्टिस करता हूँ इन चीज़ों को हटाने के लिए, फंसता हूँ कभी कभी, हटाने की कोशिश करता हूँ उनको मैं, ये लास्ट तक चलता रहेगा। इस सोने की जंजीर अथवा हीरे की डाली में भी लटकना नहीं है, क्योंकि बंधन तो बंधन है ना। कोई याद आ गया, व्यक्ति वस्तु याद आई तो बंधन है, कोई सिचुएशन याद आई बंधन है। इसलिए बाप दादा सभी उड़ते पंछियों को स्मृति दिलाते हैं, हमारी बात कर रहे हैं हम उड़ते पंछी फरिश्ते, कि सर्व बंधनों अर्थात हदों को पार कर हीरो पार्टधारी बनो। हीरो कभी ये नहीं बोलता कि मुझे नाम दिया जाए, मान दिया जाए, शान दिया जाए, या मैंने इतना काम किया, मैंने इतने लोगों को ठीक किया, मैंने इतने युद्ध किए, मैंने मैंने इतनी जीत पाई है। नहीं, उसके बारे में लोग कहते हैं, लेकिन हमें उसके भी ऊपर पहुंचना है। क्या ना हम अपनी प्रेस करें, दूसरी बात ना हम कोई हमारी प्रेस कर रहा हो तो उसको हम एक्सेप्ट करें, क्योंकि वो चीज़ हमारी बुद्धि में अगर घूमनी शुरू हो गई तो अंतमति सो गति, या तो परमात्मा याद आएगा या वो वाह वाह की बातें याद आएंगी। तो ये बहुत महीन बातें हैं, इनको समझना बहुत ज़रूरी। परमात्मा हमें उस लेवल तक लेके जा रहे हैं जहाँ पे हमें ये दोनों अट्रैक्शंस नहीं हैं। और समझने के लिए brahmakumaris सेंटर में आइएगा। omshanti.